इतनी दौलत तुम्हें भी वासी चाहिए, मेरे शाही खजाने से ले जाइए। काम में मेरे दीजे अरे दखल तो नहीं, माल असबाब लेकर चले जा। नजर गौर कर देख ले तू इधर, वरना मुड़ के अदब की डगर जाएगी।
पहले मैं तुम्हारा भूख हरूंगा। जय गुरु शिवाली, इन दोनों की भूख हर ले। कैसे हो? भूख प्यास तुम्हारी
ठीक हो बाबा जी। बाबा जी भूख नहीं
नहीं है? ठीक, तो तुम गुजरात प्रांत की रहने वाली हो।
हाँ बाबा जी।
तुम्हारे पति का नाम सरताज है?
हाँ बाबा जी, आप उन्हें जानते हैं?
हाँ, मैं खूब जानता हूँ उन्हें। तो बेटी,
हाँ बाबा जी।
तुम तो बहुत भाग्यशाली हो।
का है कि भाग्यशाली बाबा जी, इतनी मुसीबतें सहती चली आ रही हूँ।
तुम्हारा पति उज्जैन में राजा इंद्रेश के यहाँ सेना नायक है। तुम बहुत भाग्यशाली हो, और क्या।
सेना नायक?
लेकिन बेटी,
हाँ बाबा जी।
वहां जाना तो ठीक नहीं,
क्यों बाबा जी?
क्योंकि वहां घड़ी घड़ी पे मुसीबतें आया जाया करती।
बाबा जी अब तो मुसीबत सहने की आदत पड़ गई है, हम बिना उनसे मिले वापस नहीं जाएंगे बाबा जी।
तुम उज्जैन जाओगे जरूर।
हाँ बाबा जी। अरे जब गुजरात से इतनी दूर आ गए तो यहाँ से तो थोड़ी देर उज्जैन होगा।
ठीक है बेटी, जाओ। मैं अपने तंत्र विद्या की शक्ति से तुम्हें वहां नौकरी लगा दूंगा।
नौकरी?
हाँ, नौकरी लगवा दूंगा।
मेरी नौकरी माँ
तुम्हारी नौकरी राजा इंद्रेश के यहाँ रसोई घर में लगेगा।
मेरी?
हाँ, और तुम्हारे बेटा शरद वहां का एक सिपाही बनेगा।
सिपाही?
हाँ,
बाबा जी फिर तो वहाँ कोई दिक्कत नहीं आएगी।
नहीं नहीं
बाबा जी अभी यहाँ कितनी दूर है यहाँ से उज्जैन?
बेटी, यहां से बीस मील दक्षिण,
बीस मील भी जाना पड़ेगा।
बीस मील तुमको जाना पड़ेगा, तब वो उज्जैन मिलेगा। वहां वो वहां पे जो राजा हैं, उज्जैन के राजा इंद्रेश, उनका एक बगीचा है।
हाँ हाँ बाबा जी। किस चीज का बाबा जी?
वहां बगीचे में, बगीचे के पास जब जाओगी तो वहां उसी के पास नौ महिला दिखाई पड़ेगी
जी अच्छा
और नौ महिला में वहां चिराग जलता रहता है।
अच्छा बाबा जी
हाँ
ठीक है बाबा जी। बाबा जी रास्ता नहीं मालूम, बहुत देर से इसी जगह भटक रहे हैं।
रास्ता, हाँ, जो यहाँ इस कुटिया पे आ जाता है वो रास्ता भटक जाता है।
बाबा जी आप रास्ता बता दीजिए।
ठीक है बेटी, आप इधर से सीधा चली जाएं।
ये रास्ता बाबा जी?
हाँ, बीस मील जब आप पहुंचेंगी तो आपको वहां बगीचा मिलेगा
ठीक है बाबा जी,
और उसी के पास राजा इंद्रेश का नौमहला है।
ठीक है बाबा जी, अब इजाजत दीजिए बाबा जी।
ठीक है, जाओ।
हेलो, ये आ गए भैया कमलेश। कमलेश जो कि घर मालिक को इक्यावन रुपये व्यवहार दे रहे हैं, कुटिया हार के रहने वाले हैं। और आगे भैया साहब रामनाथ भैया जो कि घर मालिक को एक सौ एक रुपया व्यवहार लिख लीजिएगा भैया।
अब उधर उधर उज्जैन में उसका इसका पति सरताज सेना नायक है। ये वहां पर जब पहुंचेगी तो वहां की रसोई के रसोई में ये इसकी नौकरी लग जाएगी खाना बनाने की, और उसका बेटा वहां का सिपाही हो जाएगा। अब मेरी जो पारस मणि इंद्रेश चुरा के ले गया है, अब वो मेरी पारस मणि मेरे पास वापस आ सकती है। और ठीक, मैं चलता हूं। जय गुरु शिवाली।
आइए मास्टर, चलते चलते एक लाइन याद आ गया। अरे लिखल गोरी पतिया, तू लिखल गोरी पतिया, ओ पिया परदेस लिखल गोरी पतिया, लिखल गोरी पतिया, लिखल गोरी पतिया, पिया परदेस लिखल गोरी पतिया।
मेरी अर्ज कोई जाके महाराज से सुना दे, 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 महाराज से सुना दे। बड़ी दूर से हूँ आई, कोई रास्ता बता दे, बड़ी दूर से हूँ मैं बदनसीब नारी, बेटा मेरा हजारा, मैं बदनसीब नारी, बेटा मेरा हजारा, बेटा मेरा हजारा। उज्जैन की शरण कोई शाह से मिला दे, उज्जैन की शरण हूँ। बेटा जो बाबा जी ने बताया था वही हमको लगता है नौ महिला है।
माँ
देखो चिराग जल रहा है, आवाज लगाती हूँ। अरे भैया द्वार पे कोई है?
वही कहाँ से आ रहे हो? है नहीं न का सब मर गए हैं?
भैया हम बहुत गरीब मुसीबत की मारी न भैया।
बहुत गरीबी हो तो कहा हिया गरीबी छाड़े आई
नहीं भैया, नहीं भैया, हम महाराज से मिला चाहिए भैया।
है? हे एक बात सुन लियो, बार बार भैया भैया ना करो,
का भैया? काहे भैया?
फिर भैया कहो। अरे भैया भैया ना कहो, भैया के आगे औरों कुछ जानती हो, खाली भैया भैया का।
फिर का कही भैया?
अब बताओ, ये आज हमका भैया कहा और जौन के साथे असार बैलंडी है वह देखो मामा कहा चालू होएगा, कहो ईंटे गुम्मा उठा के फेंक दिया मैं ऊपर।
नहीं भैया।
भैया ना कहो और चाहे जौन कहो, और कुछ नहीं जानती कहा है
अच्छा बेटवा कही,
का?
बेटवा कही,
हाँ बेटवा कहो, बेटवा में तो चल जाई है
बेटवा हम महाराज से मिला चाहिए थे।
महाराज से।
हाँ
खैर ठीक है, आप वहीं पे रुको, मैं महाराज से बता करके अभी आपके पास आ रही हूं।
ठीक।
महाराज जी,
क्या बात है?
एक फटहे पुरान कपड़ा पहिरे बहुत परेशानी की हालत में एक औरत आई है और वही के साथ ही एक लौंडो। अरे हे लौंडे, अरे हुआ कहाँ पे ले जात हो? बिजली है नहीं, अब वहीं छुई जाए तो निपुर जाई हो।
क्या कहा? कोई मुसीबत की मारी आई है?
जी महाराज,
द्वारपाल
और आपसे मिलना चाहती है।
मुझसे मिलना चाहती है, जाओ उन दोनों को सम्मान के साथ मेरे पास ले आओ।
जी राजन। ठीक।
का बेटवा?
कुछ कुछ लेके आयु है सामान उमान?
बेटवा हमारे लेके कुछ वही नहीं, का लेके आए?
हाँ अच्छा है कि चलिए आओ। यही का बैलंडी एक आया
नहीं बेटवा,
का किरेक जनात है।
हमार बेटवा नहीं खे, हमारे बेटवा हमारे बेटवा के नहीं केहू के बेटवा न होए।
नीक तोहरे बरे है। हाँ आहड़ बाहर चला थे कहीं तो कहीं जैसा देखे नहीं बिजली, ये पकड़ी बिजली यहाँ खड़े हो ये।
बेटी, तुम्हारा नाम क्या है और कहाँ की रहने वाली हो और मेरे पास किस लिए आई हो?
महाराज मैंने आपका बहुत नाम सुना है राजन, आपका बहुत नाम सुना है कि आप हर दुखिया का दुख हर लेते हैं, इसीलिए आपके पास आई हूँ राजन।
अगर हमारे लायक आपके राज दरबार में कोई काम हो तो मुझे नौकरी पर रख लीजिए राजन, मैं आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी।
क्या कहा? हमारा नाम सुनकर आई हो और अपने दिल में आस लेकर आई हो कि महाराज के पास जाऊंगी तो कोई ना कोई नौकरी अवश्य मिल जाए।
हाँ राजन। जी राजन।
बेटी, आज से दोनों को मिल गई नौकरी, कि काम भोजन बनाने का देता तुम्हें ये सिपाही हमारे दरबार का, ये सिपाही हमारे दरबार का, खाने पीने की सब छूट देता तुम्हें ये सिपाही। बेटी, आज से हम तुम्हें रसोई भंडार में तुम्हें भोजन बनाने के काम देता हूँ। और ये तुम्हारा बेटा, इसका नाम क्या है?
हाँ, इसका नाम शरद है राजन, हमारा नाम सत्यवती है।
तुम्हारा नाम सत्यवती है और इस बच्चे का नाम शरद है।
शरद है।
तुम्हारे बेटे को इस दरबार में सिपाही का वहदा देता हूँ।
ठीक है राजन।
ऐ सिपाही, जाओ इन बच्चों को ले जाओ। सबसे पहले इनको स्नान कराओ, अच्छे अच्छे कपड़े पहनाओ और भोजन कराना ठीक से।
ठीक
और इस बच्चे को सुबह नहलाना नहलाकर और इसको सिपाही की वर्दी दे देना।
ठीक ठीक।
मैं चल रहा हूँ, आओ बेटी हमारे साथ चलो।
मरे मरे गिर गिर परत। इनका हम नहाए धोवाए के सफाई करवाए इनके का करब, चले नहीं पावा दंगड़ बंगड़ चलत गिर गिर परत। चलो ठीक, महाराज जो कहीं उतना करे कहन इनका ले चली पहले हम कौनो टीप बेल में घुसेरी।
दरबारी मुन्नी लाल इधर आओ,
बताओ राजकुमारी जी,
क्या बात कर रहे थे?
हम लोग आपस में बात कर रहे हैं कि महाराज आपके पिताजी हुक्म दीन कि इनका कपड़ा बदलवा दियो, अच्छे अच्छे कपड़ा दियो और नहला धोवा के और बढ़िया फर्स्ट क्लास से, और फिर आगे फिर जो उन बताइए वह हुई
अच्छा दरबारी,
है।
वो देखने में शरद तुमको कैसा लगता था?
अरे हमका दवा देखे में बैलंडी लाग रहा, कतो यही का चापत है मुहे माँ, कतो ये का चलत है।
ए
और बैलंडी नजर आ रहा हमको।
उसको बैलंडी मत कहो,
फिर
बैलंडी नहीं है, वो सही है, अच्छा है। देखो इतना सुंदर लग रहा है देखने में, क्या बताऊं, मेरा तो उसके ऊपर दिल आ गया है।
का हाँ उस पे आपका बिल आए गए।
हाँ
ओहो राजकुमारी जी,
कहिए
अरे अपने आप का देख लियो, वही का सारे पगला का देख लियो।
क्या है?
अरे जब उन्हें चक्कर में तुम घूम रहे हो वह कुछ जनता होई
नहीं दरबारी, मैं सब सिखा दूंगी उसको,
है?
आओ का सही बात प्यार करब सिखा।
जमाना बताए रहा है कि कुछ तुम ना जानी हो तो कुछ हम जाने, कुछ मतलब वही का बता दिया हो, सिखा लिया हो कहीं।
और क्या।
ठीक है, आप जैसा समझो। ओ का हमें बड़े आज्ञा है।
चलो ठीक है, चलो बाद में इंतजार करती हूँ उसको मिलने के लिए।
ठीक ठीक।
अरे जब से तुम्हें मैंने देखा सनम, जब से तुम्हें मैंने देखा सनम, मेरी नींदों में तू, मेरे ख्वाबों में तू, मेरे ख्वाबों में तू, मेरी सांसों में तू। जब से तुम्हें मैंने देखा सनम, जब से तुम्हें मैंने देखा सनम, मेरी सांसों में तू, मेरी नींदों में तू, मेरे ख्वाबों में तू, तू।
दरबारी
हाँ महारानी।
क्या बताऊं, मैंने इतना उपाय कर डाला, इतना सेनापति के हाथ जोड़ा, उनके पांव पकड़े, लेकिन उसने मेरी एक नहीं मानी।
हाँ अच्छा, हाँ तुम्हारा काम नहीं बना।
और उसका अंजाम क्या हुआ?
क्या हुआ?
अरे मैंने उससे कहा था कि याद रखो सेनापति सरताज, अगर मैं तुम्हारे प्यार के लिए तड़पूंगी तो मैं तुम्हें सारी जिंदगी तड़पाऊंगी।
महारानी याद रखो, सारी जिंदगी उसी जेल में सड़ेगा। अरे मौत की भीख मांगेगा कि उसे मौत मिल जाए, लेकिन उसे मौत भी नसीब नहीं होगी। घबराओ नहीं सेनापति सरताज, तुम क्या जानते हो कि मैं तुम्हारा पीछा छोड़ दूंगी? कभी नहीं। अरे जब तक मैं तुम्हें अपना बना नहीं लूंगी तब तक मैं सुकून चैन से नहीं बैठूंगी। घबराओ नहीं। अरे जेल भी मेरी है, महल हमारा है, मैं जिस वक्त चाहूं तुमसे जेल में मुलाकात कर सकती हूं। घबराओ नहीं, ये महारानी पल्लवी की खोपड़ी है। अरे खोपड़ी नहीं समझो, पूरा बिच खोपड़ी है, क्योंकि हमारा नाम हमारा नाम महारानी पल्लवी है और महारानी पल्लवी का दूसरा नाम मौत मौत मौत। अरे कसम हमारी झुलनी की राजा। घबराओ नहीं, लेकिन मेरी राहों का कांटा, मेरी राहों का कांटा मेरा वो बुढ़ा पति है। जब तक इस महल में वो बुढ़ा रहेगा तब तक मेरा कोई काम नहीं बन सकता है। अब मुझे इस बुढ़े को अपने रास्ते से हटाना होगा और इस काम के लिए मैं अकेली कुछ नहीं कर पाऊंगी। इस राजमहल में मुझे कोई ऐसा व्यक्ति दिखाई नहीं देता है जो मेरा साथ दे। दरबारी
आए आए महारानी जी कुछ कहना चाहते हैं। देखो आ गई दुल्हा की अम्मा। अब शायद पर दुल्हा की अम्मा तो लब लबाए रही ना भाई, हो कहीं के ऊपर भी परेशान, दुल्हा के मामा के ऊपर काहे परेशान कर रहे हो मालकिन। दस रुपया इनाम दे रही पार्टी कोर्ट से, धन्यवाद।
दरबारी, क्या तुम लोग मेरा साथ दे सकते हो?
कैसे साथ महारानी जी?
अगर मैं चाहूं और जितना मैं कहूं, क्या मेरे कहने के मुताबिक काम कर सकते हो?
हाँ हाँ हाँ, हम तो आपके नौकर हैं, आप जो कहेंगी मैं वो करने को तैयार।
अगर मैं कहूं कि सम्राट का कत्ल कर दो तो ये नहीं होगा?
हाँ,
क्यों रे? अभी तो तुम लोगों ने कहा कि मैं तुम्हारा नौकर हूं, आप जो भी कहेंगी मैं वही करूंगा।
अरे तो हम मारे काटे वाला काम थोड़ी कह रहे हैं। अरे टहल बूझ कर बताओ,
तुम लोगों से कुछ नहीं होगा। अरे मेरी निगाहों में एक ऐसा शख्स है जो मेरे मेरे काम में मेरा हाथ बटा सकता है।
कौन शख्स है महारानी जी? वो कौन है?
इसी राज दरबार के हैं, महामंत्री भवानी सिंह।
इसी अपने राज।
हम तो भूल।
अब मैं ऐसी चाल चलूंगी, ऐसा जाल बिछाऊंगी कि अब मैं महामंत्री से मिलूंगी और महामंत्री को अपनी मोहब्बत का झांसा दे करके मैं अपनी मोहब्बत का इजहार करूंगी उनसे, और महामंत्री भवानी सिंह मेरी मुट्ठी में आ जाएंगे और मैं महामंत्री भवानी से मिल करके अरे मैं उस बुढ़े का, सम्राट इंद्रसेन का मैं उनका कत्ल करवा दूंगी।
हाँ
घबराओ नहीं सम्राट, मैं तुम्हें अगर तुम्हें मौत के घाट ना उतार दिया तो मेरा भी महारानी पल्लवी नाम नहीं। अब मैं सबसे पहले महामंत्री भवानी से मिलूंगी, उनसे मिल करके उनसे सारी बात बताऊंगी। जब वो मेरे झांसे में आ जाएंगे तब मैं उनके साथ मिल करके महामंत्री भवानी के हाथों से महाराज का काम तमाम। मैं इसी वक्त जा रही हूं भवानी सिंह के पास।
रामलाल भैया कुशल के प्रवक रहने वाले हैं, पचास रुपया घर मालिक को व्यवहार पार्टी।
याद रखो और जैन नगर के वासियों, यदि मेरे शान के खिलाफ अगर किसी ने आवाज उठाया तो जानते नहीं हो मैं उसे दौड़ा के गोली मारूंगी। अरे दौड़ा के गोली मारूंगी, वो भी उसके पिछवाड़े पे, क्योंकि हमारा नाम महारानी पल्लवी है और महारानी पल्लवी का दूसरा नाम मौत मौत मौत। अरे कसम हमारी झिलनी की।
सुने हो,
हाँ भैया,
यही का तो कहा थी कि बड़े के अगाड़ी और घोड़े के पछाड़ी न पड़ो, चाहे को पैसा ले जाए।
न पड़े चाहिए।
जनगण मनायधि नायक जय है, भारत भाग्य विधाता की वाह। जनगण मनायधि नायक जय है, भारत भाग्य।
आओ मुन्नीलाल, क्या हो रहा है?
जी लम्बरदार। अरे कुछ नहीं साहब, खाली यही वसूली माला।
हम परेशान हैं यार, हमको नींद नहीं आ रही।
का परेशान हो, नींद नहीं आई?
हाँ हाँ मुन्नीलाल,
तो लम्बरदार के पास और लम्बरदार से बात करो।
का बात है लम्बरदार, आपको नींद नहीं आ रही है?
नहीं आ रही नींद,
वह का बात होगी,
समझ में नहीं आता यार क्या बात है। देखो हमको।
दवा ववा ले लें।
हेलो, ये है भैया पिंटू सिंह।